हमारा उत्सर्जन जो है तंत्र भी कहते हैं। तो हमारा ये जो एक्सक्रीटरी सिस्टम कहेंगे, जो कि मेनली हम यूरिनरी सिस्टम से कहेंगे, अगर आप पिक्चर में देख रहे होगे, तो ये सिस्टम हमारे कुछ ऑर्गन से बना हुआ है, ठीक है। आप देख रहे हो पॉइंटर की मदद से, यहाँ पर ये जो हमारे जो ऑर्गन्स हैं ये हमारे एक्सक्रीटरी सिस्टम को बनाते हैं। तो जिसमें हमारे क्या प्रेजेंट होती हैं, हमारी टू किडनी, ठीक है, हमारी किडनी से निकले हुए दो ट्यूब होती हैं जिनको हम यूरेटर कहते हैं, और हमारा फिर ब्लैडर होता है वहां पर, और ब्लैडर से बाहर भी एक ट्यूब होती है जो कि होती है यूरेथ्रा। ओके, तो ये हमारे शरीर के अंदर फिल्ट्रेशन का काम करते हैं। तो एक्चुअली क्या होता है कि जब हमारे आ, हम खाना खाते हैं, जब हमारे, जैसे हमने डाइजेस्टिव सिस्टम में पढ़ा था, बहुत सारे न्यूट्रिशन जो है हमारे शरीर के अंदर जाते हैं, तो एक केमिकल रिएक्शन होता है, उस केमिकल रिएक्शन से उन न्यूट्रिएंट्स की मदद से, ऑक्सीजन की मदद से हमारे शरीर के अंदर एनर्जी क्रिएट होती है, और वो एनर्जी यूज होती है हमारे शरीर की मरम्मत में भी और हमारी बॉडी के फंक्शंस में भी, यूटिलाइजेशन में। लेकिन उसी के साथ साथ कुछ ऐसे वेस्ट प्रोडक्ट्स भी बन जाते हैं जिनको हमारे शरीर से बाहर भेजना भी जरूरी होता है। तो वही उत्सर्जी अंगों द्वारा ये जो बाहर निष्कासन की जो प्रक्रिया है, ये हमारे एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स करते हैं, उत्सर्जन तंत्र करते हैं, जिनमें अभी मैंने बात करी जो कि हमारे किडनी, जिनको हम गुर्दे भी कहते हैं और वृक्क भी कहते हैं। साथ में हमारी त्वचा भी वो कार्य करती है, क्योंकि त्वचा से जब हमें पसीना आता है तो उसके माध्यम से भी हम अपने शरीर के कुछ ऐसे तत्वों को बाहर निकालते हैं जो कि हमारे लिए विषात्मक हो सकते हैं। और अभी मैंने बताया आपको फेफड़ों से भी, ठीक है ना, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड भी हमारे शरीर में जो है एक वेस्ट प्रोडक्ट की तरह ही होती है, तो उसको भी बाहर निकालना जरूरी होता है। तो हम यहाँ पर कंसंट्रेट करेंगे अपने किडनी जो है उसके ऊपर, किडनी के सिस्टम के ऊपर या एक्सक्रीटरी सिस्टम के ऊपर। तो बेसिकली ये जो यूरिनरी सिस्टम है ये क्या करता है, ये हमारे शरीर में जो वेस्ट प्रोडक्ट्स निकालता है, तो उनको निकालने के बाद हमारे शरीर में वो बैलेंस क्रिएट करता है। किस चीज का, हमारे शरीर में पानी का और हमारे जो इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं मिनरल्स को, उनको एक बैलेंस की स्थिति में बनाकर रखता है। तो वेस्ट प्रोडक्ट को बाहर निकालता है तो हमारे शरीर में पानी की और हमारे इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस जो बने रहे, तो ये उसका मेन काम है। तो हमने अभी बात करी थी हमारी किडनी के बारे में, यहाँ पर हम देखेंगे तो दो किडनी है आप देख रहे हो, जो कि इस शेप में है, राजमा जैसी शेप में। और वहां पर हमने बात करी थी दो ट्यूब्स निकल रही हैं जो कि हमारी यूरेटर कहलाती हैं। फिर नीचे हमारे थैली होती है, ब्लैडर होता है, जिसमें हमारा यहाँ से जो वेस्ट प्रोडक्ट होते हैं वो कलेक्ट होते हैं, तो इसको हम यूरिनरी ब्लैडर बोलते हैं। और वहां से फिर एक ट्यूब होती है जो उसको खाली करने के लिए होती है, यूरेथ्रा। तो किडनी हमारे हमेशा जोड़े में होती है, दो किडनी होती है हमारे, और ये बीन शेप्ड की हम इसको कहते हैं, राजमा के आकार की, या जो बीन्स जो होती हैं आपने फली उसके आकार की। तो ये हमारे जो है बॉडी में एब्डोमिनल वॉल के पीछे पोस्टीरियर पार्ट में पाई जाती हैं। तो हमारे टी ट्वेल्व जो सबसे लास्ट हमारी जो थोरेसिक वर्टिब्रा है, हमारी वर्टिब्रल कॉलम के दोनों साइड पर मिलती है बेसिकली टी ट्वेल्व और एल थ्री लंबर वर्टिब्रा थ्री के इसका जो पोजीशन है वहां पे माना जाता है। और ये जो है उदरीय भाग में जो है टी इलेवन एल थ्री के स्तर तक दोनों उदर, ये हमारा उदरीय भाग एक्चुअली हमारे जो पेट का जो एब्डोमिनल जो वॉल है उसके पोस्टीरियर साइड पे इस लेवल पे टी ट्वेल्व से एल थ्री के बीच में हम मानते हैं, उसमें हमारी जो है ये प्रेजेंट रहती हैं। तो बीच में हमारी रीढ़ की हड्डी होती है, तो उसके दोनों तरफ ये प्रेजेंट रहती है और ये हमारे डायफ्राम के नीचे पाई जाती है। जैसे कि आपको पता है जब हमारा थोरेसिक वर्टिब्रा जो था उसके नीचे, उससे ही हमारी जो है डायफ्राम शुरू हो जाता है, जो हमारे थोरेसिक और एब्डोमिनल वॉल को सेपरेट करता है। तो जो होता है यहाँ से इसके डायफ्राम के नीचे ही पाई जाती हैं और राइट जो है हमारी थोड़ी सी नीचे होती है, ठीक है। और ये इसका आकार में आपने समझ लिया। इसका कलर थोड़ा सा रेडिश ब्राउन की रेडिश ब्राउन कलर होता है। और इसकी जो लंबाई होती है, लंबाई जो है दस से बारह सेंटीमीटर पाई जाती है और इसकी जो चौड़ाई है वो पांच से सात सेंटीमीटर पाई जाती है। और जो इसकी मोटाई है, जो इसकी थिकनेस है, वो हमारी लगभग दो से तीन सेंटीमीटर पाई जाती है। वजन में हम अगर कहेंगे तो अगर यहाँ पे 120 ग्राम से लेके 170 ग्राम या 150 ग्राम हम एक ऑन एवरेज बोल देते हैं, तो ये इसका वजन होता है जो कि हमें इसके बारे में, इसके हमारी सारे स्ट्रक्चर के बारे में हमें बताते हैं। और लेफ्ट किडनी थोड़ी सी नीचे होती है क्योंकि यहाँ पर लेफ्ट किडनी में हमारा के ऊपर क्या होता है, लीवर होता है। तो लीवर काफी बड़ा ऑर्गन है तो वो काफी स्पेस लेता है, इस वजह से राइट किडनी थोड़ी नीचे होती है कंपैरेटिवली टू हमारे लेफ्ट, ठीक है। लेफ्ट वाली ऊपर है और देखो राइट वाली थोड़ी सी नीचे है। तो अब हम इसके बारे में और डिटेल में पढ़ेंगे। तो यहाँ पर ये स्ट्रक्चर ही दिखाया गया है। किडनी हमारी अंदर से इस तरह से होती है, इनके अंदर भी बहुत छोटे छोटे जो है जो है स्ट्रक्चर्स होते हैं जो फिल्ट्रेशन के काम में मदद करते हैं।
तो जो हमारी अगर हम देखेंगे यहाँ पर तो किडनी बेसिकली जो है हमारा एक किस तरह का जो स्ट्रक्चर है तो उसकी एक बाहर की कवरिंग होती है जो आप देख रहे होगे, ठीक है। बाहर की कवरिंग देख रहे हो आप, तो उसको हम बोलते हैं कैप्सूल, तो उसको हम रीनल कैप्सूल बोलते हैं। ये किडनी को कवर करता है। किडनी या रीनल से रिलेटेड अगर किडनी को हम रीनल भी कहते हैं तो भी एक ही बात है। तो जो उसकी कवरिंग होती है ऊपर से कवर होता है जिसको हम कैप्सूल बोलते हैं, और ये हमारा बेसिकली फाइब्रस टिश्यू से बना होता है। इस कैप्सूल की भी बेसिकली दो जो है हमारी लेयर्स जो है पाई जाती हैं, ठीक है। तो अब हमारे जो किडनी के स्ट्रक्चर्स जो होते हैं, अंदर हम आते हैं, बाहर कवरिंग के बाद जो इसका जो स्ट्रक्चर होता है वो हमारा होता है, एक हमारा होता है बाहर की तरफ जो होता है वो होता है कॉर्टेक्स, जो हल्का थोड़ा सा हल्केपन पे होता है। और फिर हम आगे की तरफ देखते हैं जो हमारे डार्क में होता है, कॉर्टेक्स आउटर होता है, मेडुला अंदर वाला पोर्शन होता है। तो बाहर वाला जो रेडिश ब्राउन टाइप का होता है जो कैप्सूल के ठीक नीचे होता है, ठीक है। और ये जो आपको ये पिरामिड शेप में जो दिख रहे हैं, ये हमारे किडनी के अंदर पिरामिड होते हैं। इनसे ऊपर वाला जो पोर्शन है वो आपका रीनल कॉर्टेक्स होता है, ये कॉर्टेक्स, ये इससे ऊपर वाला कॉर्टेक्स होता है। फिर होता है हमारा मेडुला, मेडुला वाला अंदर, मेडुला के अंदर वो इनर मोस्ट लेयर होती है हमारी, जिसके अंदर ये हमारे ये पिरामिड भी पाए जाते हैं, ठीक है। उसके बाद है हमारा, यहाँ से अगर आप देखोगे ये किडनी की शेप इस तरह से है, जो कैप्सूल की कवरिंग होती है ये चारों तरफ से रहती है, सिर्फ एक जगह पे नहीं होती जहां से अंदर थोड़ी दबी हुई है। इसको हम बोलते हैं हाइलम। ये ओपनिंग होती है, यहाँ से अंदर कुछ ट्यूब जाती हैं और बाहर आती हैं। तो यहाँ पे जो ओपनिंग होती है इसके ऊपर कैप्सूल की कवरिंग नहीं होती है। इस क्षेत्र को हम हाइलम बोलते हैं, जैसे कि इस किडनी में आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पे आप देख रहे होगे को जो चीज यहाँ से उनका आना जाना जो आपको दिखा रहा है, बाहर से पूरी ये बंद है, बस एक यहाँ से इसकी ओपनिंग होती है, इसको हम हाइलम बोलते हैं, जो कि हमारे कॉन्केव बॉर्डर, ये हमारा कॉन्केव बॉर्डर है, ये किडनी का बाहरी वाला कॉन्वेक्स बॉर्डर है। तो ये कॉन्वेक कॉन्केव बॉर्डर के अंदर होती है। यहाँ से हमारी आर्टरी, हमारा यूरेटर, हमारी जो वेन है, ये सारा हम यहाँ से जो है अंदर या बाहर की तरफ आती हैं। इसके बाद जो है हाइलम के साथ जो फिर किडनी वाला जो ये पोर्शन है, ये आप देख रहे हो यहाँ पर ये जो पोर्शन है ये हमारा कहलाता है पेल्विस। ये रीनल पेल्विस कहलाता है, किडनी का है तो ये रीनल पेल्विस कहलाता है। ये थोड़ा सा फनल शेप का है, ये आप देख रहे होगे, ये इस तरह से।
तो मैम अभी तो आपने इसको मेडुला बोला था।
नहीं, मेडुला मैंने इसको बोला था, ये देखो ये वाले, ये है मेडुला जहाँ पे आपको पिरामिड नजर आ रहे हैं,
मैम ये पार्ट्स तो कॉर्टेक्स मेडुला ये तो ब्रेन में भी होते हैं ना?
कॉर्टेक्स, कॉर्टेक्स वाला, हाँ जी,
मैम ये मेडुला कॉर्टेक्स ये तो ब्रेन के भी पार्ट्स होते हैं ना?
हाँ उसमें भी होते हैं, हाँ हाँ बिल्कुल, हर चीज जो स्ट्रक्चर के जो नाम दिए गए ना, लेकिन उसके साथ उसका स्ट्रक्चर, इसको हम रीनल मेडुला बोलेंगे, ठीक है। ब्रेन में भी बाहर की कवरिंग होती है, उसके भी अंदर का स्ट्रक्चर होता है।
ओके।
तो ये कॉर्टेक्स का मतलब ही होता है कि बाहर वाली जो है कवरिंग है, और मेडुला इनसाइड वाले को बोलते हैं। तो हर स्ट्रक्चर में जो इस तरह से होते हैं, वहां पर जो बड़े पहले जो उन्होंने साइंटिस्ट में नाम उसी लिए रखे गए थे, लेकिन उसके आगे उसको हम बोलेंगे सेरिब्रम कॉर्टेक्स, अगर आप पूरा नाम लोगे ब्रेन का तो, या सेरिब्रम जो है उसका मेडुला, सेरिब्रम जो है ना, सेरिब्रल कॉर्टेक्स आपका यूजुअली होता है जहाँ पे हमारी नर्व्स की एंडिंग होती है, जब हम नर्वस सिस्टम पढ़ेंगे। लेकिन यहाँ पे इसको हम रीनल मेडुला या रीनल कॉर्टेक्स बोलेंगे, खाली कॉर्टेक्स हम नहीं बोलेंगे। खाली कॉर्टेक्स लिखा होगा तो आपको समझ ही नहीं आएगा किस बॉडी के स्ट्रक्चर के बारे में पूछा जा रहा है। तो ये हमारा रीनल मेडुला, ये जो पिरामिड जो दिख रहे हैं ना आपको, ये है मेडुला। इसके अंदर आपको दिख रहा है यहाँ से ये छोटे छोटे ये जो जा रहे हैं पार्ट, ये ये जो किडनी का है, ये तो हाइलम सिर्फ ओपनिंग है, यहाँ से जो स्ट्रक्चर जा रही है। अब ये जो पोर्शन दिख रहा है ना ये वाला, ये आपका रीनल पेल्विस है। रीनल पेल्विस जो है ना, यहाँ पे जो भी काम किडनी के मेडुला या कॉर्टेक्स में होता है वो इन सबको इकट्ठा करता है। बेसिकली रीनल पेल्विस में वो सब यहीं पे इकट्ठा होता है। इसकी छोटी छोटी शाखाएं आपको दिख रही हैं, देख रहे हो आप ये? इन शाखाओं को हम बेसिकली कैलिक्स बोलते हैं। छोटे भी होते हैं, बड़े भी होते हैं, छोटे ज्यादा होते हैं, बड़े कैलिक्स कम होते हैं। तो ये जो कैलिक्स होते हैं ये हमारे वहां पे पिरामिड पे ही जाके एज सच खत्म होते हैं, आप देखोगे तो ये जो कैल, कैलिक्स हम इनको बोलते हैं, और ये रीनल पेल्विस से जो है इनका ये माध्यम होता है इन दोनों को कनेक्शन का, ठीक है। अब यहाँ से जो है हमारा ये जो आर्टरी है और वेन है, ये तो हमारे किडनी के अंदर इनका यहाँ से होती है ओपनिंग, और यहाँ से एक ट्यूब बाहर आती है, वो होती है यूरेटर, ठीक है। ये मोटा माटी हमने किडनी के बारे में स्ट्रक्चर में पढ़ा। अब इसमें किडनी का जो एक सबसे छोटी इकाई भी होती होगी, जो कि हमारे इसकी फंक्शनल यूनिट है, हर चीज में होती है। जैसे कि हमने पढ़ी थी हमारे लिवर में थी, हेपेटोसाइट्स हम बोलते हैं, स्केलेटल में बोन में थी हमारी, ऑस्टियोफाइट्स हम बोलते हैं, पढ़ी थी ना सभी लोगों ने। मसल का जो सेल था उसको हमने क्या कहा था, याद है? मसल फाइबर के उसमें था ना, फिब्रिल, फिब्रिल, मसल सिब्रिल या मसल सेल आप सिंपल भाषा में कह दो।
जो सही।
तो ऐसे ही रीनल का सेल होता है, ये तो पूरा ऑर्गन बन गया है, टिश्यू से मिलके ये बना है, लेकिन इसकी जो एक फंक्शनल यूनिट है, जो इसका एक इकाई होती है, वो कौन सी होती है? वो होती है किडनी सेल। उसको हम क्या बोलते हैं?
बताएंगे?
Nephron.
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 Nephron, yes very good, nephron. और हमारी किडनी में लगभग लगभग एक मिलियन नेफ्रॉन प्रेजेंट होते हैं, जो कि हमारे किडनी का सबसे छोटा स्ट्रक्चर है, जहां पर जो उसका पूरा जो काम है वो किया जाता है। तो नेफ्रॉन बेसिकली कुछ ट्यूब जैसे स्ट्रक्चर होते हैं, जिनसे ये जो ब्लड का काम, जो एक ट्यूब से ब्लड आता है फिर दूसरे से निकलता है, तो उसका छलनी का काम करते हैं। जो छलनी का काम करते हैं, जो ब्लड को छालने का काम करते हैं, बेसिकली वो हमारा एक एक नेफ्रॉन आपस में मिल मिल के करते हैं। आगे देखते हैं, यस देख रहे हैं, ये जो आपको दिख रहा है ये वाला एक स्ट्रक्चर, ये हमारा है नेफ्रॉन। नेफ्रॉन कई सारे होते हैं जो आपस में जुड़ जुड़ के जुड़ जुड़ के काम कर रहे होते हैं और उनका काम होता है ब्लड को फिल्ट्रेशन का। आप देखोगे ये आपका कॉर्टेक्स है जो कि हमारे किडनी का बाहरी, अंदर मेड्यूला वाला है, और फिर मेड्यूला जो दिखाया था ना, वहां से हमारे ये मिलता है पेल्विस, ठीक है, पेल्विस से हमारा यूरेटर बाहर निकल रहा था, समझ रहे हो। बाहरी वाला जो है वो कॉर्टेक्स है, ये वाला जो था जहाँ पे हमारे पिरामिड प्रेजेंट होते हैं ये हमारे मेडुला होते हैं, और जो अंदर वाला ये जो पोर्शन होता है जो हमारे हाइलम से है, ये हमारा पेल्विस एरिया है, और यहाँ से बाहर से ये जो पेल्विस है ये हमारे यूरेटर में ही कन्वर्ट हो जाता है। ओके, आगे देखते हैं। हाँ, इस पिक्चर में भी आप कुछ देख सकते हो। तो यहाँ पर देखोगे आपको कैप्सूल नजर आ रहा है, बिल्कुल बाहर की जो कवरिंग है यहाँ पे लिखी हुई है, this is a capsule, आपकी बाहर की कवरिंग है। फिर हमारा यहाँ पे हम देखेंगे रीनल कॉर्टेक्स। रीनल कॉर्टेक्स ये वाला जो है ना एरिया, थोड़ा लाइट कलर का आपको दिखता है बाहर की तरफ, वहां पे देखोगे आपको ये ब्लड वेसल्स आ रही हैं, ये हमारा रीनल कॉर्टेक्स होता है। ओके, फिर है हमारा रीनल मेडुला, दिख रहा है आपको रीनल मेडुला। रीनल मेडुला में आपको ये दिखा रहे हैं जो पिरामिड वाले जो स्ट्रक्चर होते हैं, ये हम पिरामिड बोलते हैं, मतलब तिकोनी शेप के जो ये कुछ स्ट्रक्चर है हमारे, ये जो हमारे हैं ये मेडुला के अंदर आते हैं। इस पिक्चर में शायद आपको बेटर लगेगा, ठीक है। उसके बाद क्या है हमारे, आ, ये इनको हम आ, पिरामिड ही बोलते हैं। फिर हमारे ये जो आप देखोगे ये पिरामिड हमारे आ, मिल रहे होते हैं स्ट्रक्चर में, जिसको हम रीनल पेल्विस बोलते हैं। ये हमारा रीनल पेल्विस एरिया है जो बिल्कुल लाइट कलर का दिख रहा होगा। रीनल पेल्विस जो है हमारा मिलके बनाता है एक यूरेटर, ठीक है। और यहाँ पर ये जो पिरामिड जो अटैच हो रहे हैं रीनल पेल्विस से, ये हमारे कैलिक्स होते हैं, माइनर कैलिक्स और हमारे मेजर कैलिक्स। ये जो बड़े बड़े हैं ये मेजर कैलिक्स लाते हैं, फिर ये छोटे वाले जो डिवाइड हो जाते हैं ये माइनर कैलिक्स होते हैं। मेजर कैलिक्स हमारे दो या तीन ही होते हैं, माइनर वाले हमारे आठ से अट्ठारह तक हो सकते हैं। हाइलम हमारे बीच का जो गड्ढा होता है जो कन्वेक्स सरफेस पे होता है, उसको हम हाइलम कहते हैं, जैसे हमने अभी बताया था, जिसके अंदर से बाहर जो है यूरेटर आता है और अंदर वहां से हमारी नर्व्स, ब्लड जो हमारी आर्टरीज है, वेन्स है, वो अंदर जाती हैं। तो ये हमारा हाइलम होता है जो कि एक फनल शेप में है। आपने कीप देखी होगी ना, जिसका मुंह छोटा होता है, नली टाइप, हाँ नली टाइप।
नली टाइप है जो नली टाइप है हेलो।
नली तो पूरी ट्यूब होती है, नली is a tube, funnel. आपने आ, आ, जैसे चाय की छलनी ही देखते हो, उसका चौड़ा मुंह होता है, उसका नीचे का जो होता है एक पार्ट जो छोटा होता है, फनल जो हम कीप जिसे कह देते हैं, है ना, जैसे आ, कीप होते हैं उसका एक पार्ट चौड़ा होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने इसके स्ट्रक्चर को देख लिया, माइनर कैलिसिस और मेजर कैलिसिस के बारे में भी आपने पढ़ लिया है। ये थोड़ी ना इनकी, अच्छा नेफ्रॉन थोड़ा सा यहाँ पे मैं डिस्कस कर लेती हूँ इसी के उसमें हमारी फंक्शनल यूनिट जो किडनी की है वो क्या कहलाती है, आ, हमारी जो फंक्शनल यूनिट है वो है नेफ्रॉन। किडनी की फंक्शनल यूनिट नेफ्रॉन होती है। और ब्रेन की फंक्शनल यूनिट क्या कहलाती है?
न्यूरॉन।
न्यूरॉन, यस। इनकी स्पेलिंग का आप ध्यान रखिएगा, कई बार अक्सर स्पेलिंग की गड़बड़ से आप किसी दूसरे को भी टिक मार्क कर सकते हो, तो इनकी स्पेलिंग देखिएगा। Nephron is related to kidney and neuron are related to brain या नर्व से रिलेटेड। तो हमारे नेफ्रॉन ना दो प्रकार के होते हैं, ये जो नर्व सेल्स किडनी सेल्स होते हैं हमारे, ये दो प्रकार के होते हैं। एक हम कहते हैं कॉर्टिकल, जो कि हमारे कॉर्टेक्स के अंदर प्रेजेंट रहते हैं। देखो 85% जो है हमारे वो हमारे कॉर्टेक्स में ही आ, रहते हैं। और एक होते हैं हमारे यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक है, जुक्स्टा होना है, J U X T A, juxta medullary nephron, मतलब आ, ये हमारे मेडुला के रीजन में थोड़े से हमारे कॉर्टेक्स में होते हैं और आ, हमारे मेडुला में होते हैं। तो ये दो, ये कम होते हैं, ये थोड़े डीप में होते हैं। ज्यादातर हमारे कॉर्टेक्स जो में होते हैं वो हमारे कॉर्टिकल नेफ्रॉन होते हैं। इस पिक्चर में आप देखोगे ये जो आपको पोर्शन दिख रहा है ना, यहाँ वाले पोर्शन में जो होते हैं वो हमारे कॉर्टिकल होंगे, और जो थोड़ा अंदर की तरफ ये जो मेडुला में जा रहे होते हैं वो हमारे ये वाले जुक्स्टा मेडुलरी, इसकी स्पेलिंग थोड़ा सा है, जुक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन होते हैं। देख रहे हो आप, ये ये हमारा नेफ्रॉन है, this one, ये हमारी एक किडनी सेल है, ये वाला, ये वाला, ठीक है। तो एक किडनी में कितने सेल हो सकते हैं? लगभग वन मिलियन, दस लाख। कितने सेल हो सकते हैं? दस लाख। इन सब के आ, हमारी जो एक किडनी काम करती है, और दो किडनी में कितने हो जाएंगे? लगभग लगभग बीस लाख हमारे, ठीक है ना। तो आ, जब भी किसी को किडनी में अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो उनको प्रोटीन नहीं देना चाहिए, क्योंकि फिल्ट्रेशन में उनको दिक्कत आती है और उनको कोई बीमारी और उनको प्रॉब्लम ज्यादा हो सकती है। तो हाइलम देख लिया। अब हमने ये मैंने आपको खैर शुरू में आनी चाहिए थी स्लाइड, हमारी किडनी की जो होती है,
मैम जो वो जुक्ता वाली है उसकी स्पेलिंग बता दीजिए, सही वाली स्पेलिंग है।
हाँ जी, क्या कह रहे हैं आप? एक बार प्लीज, आपकी आवाज कट गई थी।
जो मैम जुक्स्टा मैम जो आ, वो जुक्स्टा वाले आपने जो नेफ्रॉन्स बताए हैं उनकी स्पेलिंग बता दीजिए सही वाली।
अच्छा अच्छा, हाँ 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 ठीक है, लिख लीजिए। J U X T A juxta medullary,
Okay ma'am.
M E D U L L A R Y, ठीक है।
Thank you ma'am.
J U X T A, J U X T A, J J J G नहीं,
Ma'am और एक बार रिपीट कर दीजिए। J U X G A
मैम
जी नहीं है,
J okay.
पीछे वाली स्लाइड में है।
जे है, जे,
हाँ जे ए।
पीछे वाली स्लाइड में है ऊपर।
J for J U X T A M U, मैं लिख दूं उसके ऊपर, रुको। आ,
मैम पिछले वाले स्लाइड में दिया है इसका स्पेलिंग।
मैम पीछे वाली स्लाइड कर दो, उसमें है। वो ऊपर लिख रखी है मैम।
अच्छा ठीक है,
फिगर में, फिगर में, में।
इसमें,
इसके पहले वाले में।
इससे पीछे वाले में मैम।
अच्छा पीछे वाले में,
हाँ, ये इससे पीछे वाले में
यस, जुक्स्टा मेडुलरी
डिफरेंट का।
ये लिख रखी।
हाँ इसमें इसमें लिखिए सर, इसमें लिखिए।
नेफ्रॉन, या यहाँ पे ठीक है, ये थोड़ा सा यहाँ पर है, ये J U X T A M U D U L L A R Y, juxta, ये थोड़ा सा कॉर्टेक्स में और मेडुला के अंदर होता है। इनके भी स्ट्रक्चर की, अ, जो है आगे शायद आएगा, या मैं आपको बता दूं, रुको, आएगा, चलो वहां पे डिस्कस करेंगे। तो किडनी की हमारी कवरिंग होती है, लेयर होती है, क्यों? क्योंकि उसकी प्रोटेक्शन के लिए, नहीं तो उसको नुकसान पहुंचेगा, उसको चोट लग जाएगी। तो हर ऑर्गन की अपनी एक कवरिंग होती है, वो उसको बचाने के लिए होती है, चाहे हमारा कोई भी ऑर्गन हो। तो किडनी के अंदर जो उसकी परतें होती हैं वो तीन होती हैं, ठीक है। जैसे कि हमारी सबसे जो है, अ, कैप्सूल हमने पढ़ा था, जो कि हमारी अंदर की परत है, ठीक है, लेकिन उसके बाहर उसको, अ, उम, चोट वगैरह से बचाने के लिए उसके एक बाहर कवरिंग होती है, जो कि हमारी होती है एडिपोज, अ, टिश्यू से बनी हुई, उसको हम एडिपोज कैप्सूल कहते हैं, जो कि रीनल कैप्सूल के बाहर होती है। एडिपोज, एडिपोज का मतलब क्या होता है? फैट। तो वो फैट से बनी हुई होती है, जो कि शॉक एब्जॉर्बर का काम करती है, ठीक है। मतलब उसको कोई झटका लगेगा, कोई एकदम से, अ, इंजरी होगी, तो वो उस झटके को सहन कर लेती है, उस किडनी को अंदर तक उस चोट को नहीं आने देती। तो यहाँ पर जो होती है रीनल कैप्सूल के बाहर हमारी, अ, स-, ये एडिपोज कैप्सूल होता है, जो कि शॉक एब्जॉर्बर का काम करता है। फिर उसके ऊपर होता है हमारा फेशिया। फेशिया बेसिकली हमारी जो मसल्स के साथ अटैच होने का काम करते हैं। मैंने शायद आपको बताया हो कि कहीं पे भी जो मसल होती है वो एकदम से, अ, किसी चीज से अटैच होती है तो, फेशियाज के माध्यम से ही होती है। तो फेशिया जो है बेसिकली कुछ हमारे धागों की तरह ही जो है स्ट्रक्चर्स होते हैं जो कि हमारी किडनी और एब्डोमिनल वॉल के बीच में होती है। तो हमारी एब्डोमिनल वॉल से उनकी जो बेसिकली जो कनेक्टिविटी है वो फेशिया के माध्यम से ही होती है। एब्डोमिनल वॉल यहाँ पर हमारी एब्डोमिनल मसल्स की बात होती है। कितनी मसल्स होती है हमारी पेट में? एनीवन?
मैम फोर थ्री
वैसे फोर हमारी होती है, हाँ फोर फोर मेजर four होती है।
four
तो एब्डोमिनल वॉल यहाँ पे हम पेरिटोनियम की बात करते हैं तो वहां पर हमारी जो है रीनल फेशिया किडनी के साथ जुड़ी होती है ताकि उसको कोई भी नुकसान या चोट ना पहुंचे। तो तीन हमारी लेयर हो गई, जो सबसे बाहर की हो गई फिर रीनल फेशिया, अंदर की हो गई एडिपोज कैप्सूल, और फिर हमारे किडनी के साथ ही लगी हुई होती है, ये किडनी की ही एकदम उसमें है जो है रीनल कैप्सूल। रीनल कैप्सूल चारों तरफ होता है एक्सेप्ट हमारे जहां पर हाइलम होता है वहां पर नहीं होता है, ठीक है। उसके बाद आप देखोगे यहाँ पे आप अच्छे से देख सकते हो रीनल कॉर्टेक्स, जो रीनल कैप्सूल से बाहर की तरफ जो होता है उसके साथ टच करता हुआ, outer one is the renal cortex, inner one is the renal medulla. Kidney ये प्रॉपर एक्चुअली में हमारी ये दोनों प्रॉपर किडनी होती है, capsule is just a covering. अब हम यहाँ पर देखते हैं अपने कॉर्टेक्स और मेडुला के बारे में। बार बार यहाँ पर वही आपको बताया है, cortex is the outer one, inner one is the medulla, ठीक है। और हमारी किडनी के ऊपर टॉप पे यहाँ पर हमारे एक और ग्लैंड होती है, एक और स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है, वो हमारा एंडोक्राइन सिस्टम का पार्ट है। उसका क्या नाम होता है? एड्रीनल, क्योंकि रीनल किडनी का है तो उसी से अटैच है ये, इसलिए इसको एड्रीनल ग्लैंड बोलते हैं। इसके बारे में यहाँ पर हम कुछ नहीं बात करेंगे, एंडोक्राइन सिस्टम में बात करेंगे, ठीक है। यहाँ पर स्ट्रक्चर दिखाई दिया इसलिए आपको बता दिया। अब हम देखेंगे कि हमारा जो आउटर स्ट्रक्चर तो कॉर्टेक्स है, इनर जो है हमारा मेडुला है। मेडुला के अंदर आप देख रहे होगे हमारे जो है तिकोने शेप में हमारे कुछ स्ट्रक्चर्स दिखाई दे रहे हैं, ये होते हैं हमारे पिरामिड्स। इनको हम रीनल पिरामिड भी बोलते हैं या मेडुलरी पिरामिड भी हम बोल सकते हैं, क्योंकि ये मेडुला के अंदर प्रेजेंट होते हैं, इसीलिए हम इनको क्या बोलेंगे? मेडुलरी पिरामिड, ठीक है। उसके बाद मेडुलरी पिरामिड के बारे में हम यहाँ पर देखते हैं। मेडुलरी पिरामिड क्या होते हैं? ये किडनी के मेडुला भाग में होते हैं, जैसे कि ये है, इनका आकार पिरामिड या ट्रायंगल शेप का होता है। इनकी संख्या आठ से बारह होती है, ठीक है, क्योंकि ये कैलिसिस से जुड़े हुए होते हैं, माइनर कैलिसिस से जुड़े हुए होते हैं, तो आठ से अट्ठारह जैसे मैंने बताया था, यहाँ पे आठ से बारह की गिनती है, तो लगभग लगभग ये इतने एक किडनी में होते हैं। इनका जो पॉइंटेड एंड होता है, जो कि नैरो पार्ट होता है, चौड़ा हिस्सा बेस जो है वो बाहर की तरफ होता है, नैरो जो है वो अंदर की तरफ होता है। वो कैलिसिस, ये जो हमारे पोर्शन जो येलो कलर के दिख रहे हैं, इनको हम कैलिसिस बोलते हैं। तो ये कैलिसिस की तरफ खुलते हैं, ठीक है, इनको हम रीनल पिरामिड भी कहते हैं।
अम, ये हो गया हमारा, इसके बारे में अभी इसी बताया आपको, एफ्रॉन, चलो यही बताते हैं। फिर है हमारा रीनल कॉलम ऑफ बर्टिनी, तो इसको हम रीनल कॉलम भी बोलते हैं, ठीक है, या फिर डक्ट्स ऑफ ये रीनल कॉलम है हमारी, ये बर्टिनी नहीं, ये हमारी ओके रुको इसको मैं देखती हूँ, बर्टीन नाम है इनका, बर्टिनी नहीं है, it's these are the columns of Bertin. एक मिनट, इसमें स्पेलिंग भी नहीं आ रहा है। चलिए रीनल कॉलम ही आप अभी समझिए। रीनल कॉलम क्या होते हैं, these are the जो हमारा दोनों मेडुला, ये जो पिरामिड है ना, पिरामिड के बीच में जो पार्ट आ रहा है हमारा कॉर्टेक्स का, देखोगे, ठीक है, कॉर्टेक्स तो बाहर की तरफ है, लेकिन आप देखोगे ना बीच में भी आ रहा है, दोनों पिरामिड के बीच में। ये हमारा क्या है, ये हमारा रीनल कॉलम कहलाता है। तो जब कॉर्टेक्स का प्रसार रीनल पिरामिड के बीच में होता है, वह मेडुला भाग में आता है, ठीक है। ये पार्ट तो ये एक्चुअली हम इसको इनसाइड हम मेडुला का ही बोलते हैं, लेकिन इस वाले पार्ट में जब हमारा कॉर्टेक्स आ जाता है, इसको हम क्या बोलते हैं, रीनल कॉलम, या हम इसको कॉलम ऑफ बर्टीन भी कहते हैं, ठीक है। कॉलम ऑफ, यहाँ पर बर्टीन ही लिखा है, ये थोड़ा सा
मैम जो कि पिरामिड वाला जो एरिया होता है वो तो मेडुला में आता है, बट स्टिल इन दोनों के जो बीच में जो इन दोनों के बीच में।
वो मेडुला में आता है, लेकिन हाँ, जो इन दोनों के बीच का भी एक्चुअली जो पिरामिड है ना, ये मेडुला में आते हैं। जैसे स्लाइड में हम देखेंगे, ये देखो, ये हम इस पोर्शन को पूरे को एज सच हम मेडुला ही बोलते हैं। मेडुला में जो है पिरामिड बनते हैं, लेकिन कॉर्टेक्स है ना थोड़ा सा अपना जो है इस क्षेत्र में देखो आ रहा है, दोनों पिरामिड के बीच में ये कॉर्टेक्स का ही पार्ट आ रहा होता है, इसीलिए इस पार्ट को हम रीनल कॉलम बोल देते हैं। रीनल कॉलम ये हमारे जो मेडुला पार्ट में आता है, ठीक है।
Okay ma'am.
हाँ, वैसे जो पिरामिड्स हैं वो हमारा एज सच वो हमारे मेडुला के पार्ट हैं, लेकिन जो हमारा कॉर्टेक्स जो इन दोनों के बीच में जो इस अपना थोड़ा सा जो स्ट्रक्चर आता है, इसको हम रीनल कॉलम, कॉलम का मतलब आप सोचो पिलर टाइप के होते हैं, है ना, कुछ जो खंबे होते हैं, तो ये थोड़ी सी लॉन्गिट्यूडनल शेप में है, इसलिए इसको रीनल कॉलम बोल देते हैं, कॉलम ऑफ बर्टीन भी बोलते हैं। तो कॉर्टेक्स बेसिकली पिरामिड में जो है प्रवेश करता है, तो इन लिक्विड फॉर्म, और रीन जो होता है रीनल कॉलम ऑफ बर्टिन, यहाँ पर जो है एक्चुअली ये स्ट्रक्चर जो होते हैं थोड़ा सा लिक्विड पार्ट में जो है एंटर कर लेते हैं। तो यहाँ पर ही हमारे कॉलम ऑफ बर्टीन होते हैं बेसिकली, ठीक है। यहाँ पर फिर हमारे हैं रीनल पैपिला। रीनल पैपिला जो है पेल्विस की तरह रीनल पिरामिड में सक्रिय सिरे को रीनल पैपिला कहते हैं। एक्चुअली इसका स्ट्रक्चर जो है ना, यहाँ पर क्या होते हैं कि ये जो हमारा रीनल मेडुला है ना, रीनल मेडुला में जो हमारे पिरामिड है, पिरामिड में आप देख रहे होगे कि यहाँ पर ये जो पतले हमारे हो गए हैं, ठीक है, ये पतला सिरा जो है, नुकीला सिरा जो है, ये हमारे रीनल पेपिला कहला जाते हैं। तो नैरो पॉइंट जो होता है ना, जो कैलिस में घुस जा रहा है, ठीक है, रीनल कॉलम यहाँ देखा, ये बीच का हिस्सा, और जो आपका पेपिला होता है ना, ये वाला पिरामिड का जो नुकीला हिस्सा है जो कि कैलिस के अंदर घुस रहा है, इसको हम रीनल पेपिला बोलते हैं, ठीक है। Each renal papilla open in minor calyces, ठीक है, ओके। जो रीनल पिरामिड का पॉइंटेड एंड है रीनल पेपिला है, जो कि हमारे उसके बाद वो कैलिसेस में घुस के वहां पर उनके साथ जो है रीनल पेल्विस का हिस्सा बन जाता है। तो प्रत्येक रीनल पेपिला माइनर कैलिसिस की ओर खुलता है, जो आपस में जुड़कर मेजर कैलिसिस बनाते हैं। ये छोटे छोटे जो है ना, इनके बने हैं माइनर, माइनर मिलके बना बना देते हैं मेजर कैलिसिस। तो मेजर कैलिसिस थोड़े कम ही होते हैं, दो से तीन हो जाते हैं। फिर ये छोटी छोटी ब्रांच में डिवाइड होते हैं, जिनको हम माइनर कैलिसिस कहते हैं। एक एक माइनर कैलिसिस हमारे पिरामिड में आता है और जहां पर वो पिरामिड से अटैच हो रहा होता है वो हिस्सा हमारा कहलाता है renal papillae. Is it okay? कोई कंफ्यूजन तो नहीं?
Yes ma'am.
Okay.
Okay.
फिर हमारे जो मेजर कैलिक्स होते हैं ना, ये मिलके एक ट्यूब बनाते हैं और वो ट्यूब हमारी कहलाती है यूरेटर। ओके, अभी हम और डिटेल में पढ़ेंगे तो इनका एक रोल मतलब आपको तब समझ आ जाएगा। तो हमारा कैप्सूल था, फिर हमारा कॉर्टेक्स आया, फिर हमारे मेडुला पार्ट आया। कुछ कॉर्टेक्स का पार्ट मेडुला के बीच में, पिरामिड के बीच में जा रहा था, उसको हमने क्या बोला, कॉलम, रीनल कॉलम या कॉलम ऑफ बर्टीन। उसके बाद हमारे पिरामिड्स थे, पिरामिड्स के जो नुकीला पॉइंट था वो हमारा कहलाया पेपिलाई, रीनल पेपिलाई। और वो पेपिलाई जो थे हमारे कुछ हमारे ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर्स में जुड़ते चले गए। वो स्ट्रक्चर से माइनर कैलिक्स, माइनर कैलिक्स आपस में छोटे छोटे सभी मिलके बड़े कैलिक्सिक्स बना लिए, बड़ी ब्रांच में हो गए। और ये बड़ी ब्रांचें मिलके इन्होंने सिर्फ एक ही ब्रांच बनाई जिसको हमने कहा यूरेटर। तो क्या होता है कि यहाँ पर जो हमारे कॉर्टेक्स में जो है, जब छलनी, जब कुछ छानने का काम होता है, फिल्ट्रेशन होता है, फिर वो मेडुला से मेडुला में पास होता है, वहां से होता हुआ मेजर कैलिसिस में, यहाँ पेल्विस एरिया से होता हुआ यूरेटर से फिर हमारा बाहर की तरफ जाता है यूरिनरी ब्लैडर पे। तो ये एक्चुअली इस तरह से उनका जो है स्ट्रक्चर होता है। यहाँ पे आप देखोगे renal papilla, minor calyces, major calyces, फिर रीनल पेल्विस, वहां से यूरेटर, फिर यूरिनरी ब्लैडर और बाहर में यूरेथ्रा। अब ये हम देख चुके थे नेफ्रॉन के बारे में। नेफ्रॉन के दो तरह के सेल हमने बात करी थी, है ना। एक था कॉर्टिकल जो कि कॉर्टेक्स में प्रेजेंट था, एक था जुक्स्टा मेडुलरी जो कि हमारे कॉर्टेक्स के साथ साथ मेडुला का भी पार्ट है, ठीक है। ये सारे सेल्स हमारे ऐसे ही प्रेजेंट होते हैं। अगर आप देखो कि कॉर्टेक्स में हमारे nine eighty five percent cells इस तरह से प्रेजेंट होते हैं। अगर आप देखोगे इन दोनों में क्या आप डिफरेंस लगाएगा, इसका मेजर पार्ट जो है ना, जो हमारे नेफ्रॉन का बाहर है, बस एक छोटा सा हिस्सा नीचे है। और आप इसमें देखोगे वो जो छोटा वाला हिस्सा था वो काफी बड़ा होके मेडुला में आ रहा है, बाकी हिस्सा से थोड़ा सा मेडुला के पास आ गया है, वो बाहर की तरफ है। कॉर्टेक्स वाला पूरा जो हमारा नेफ्रॉन का हिस्सा पूरा कॉर्टेक्स में है, बस उसका एक छोटा सा हिस्सा जो ये यू यू टर्न वाला है वो हमारा मेडुला में है। और जो जुक्स्टा मेडुलरी वाला है उसका भी मेजर हिस्सा मेडुला के पास आ गया है, और उसका वो जो ट्यूब छोटा वाला था वो बहुत लंबी हो गई है, है ना। ये वाली इतनी थी और ये वाला जो लूप है ये काफी बड़ा हो गया है। ओके, कोशिश करती हूँ समझाने की थोड़ा सा, अगर किसी को कुछ डाउट हो तो प्लीज पूछ लीजिएगा। चलिए आगे देखते हैं।
मैम एक बार इसे और एक्सप्लेन कर दीजिएगा प्लीज।
हाँ अभी करती हूँ, आप इन दोनों को अभी समझोगे, मैं पिक्चर दिखा रही हूँ, अब आप देखोगे।
मैम जैसे आप
कॉर्टिकल नेफ्रॉन कितने होते हैं, पिछहत्तर से पिचासी प्रतिशत, और जुक्स्टा वाले कम होते हैं पंद्रह से पच्चीस प्रतिशत, मतलब ये ज्यादा प्रेजेंट है। कहाँ प्रेजेंट होंगे ये, इस वाले उसमें देख रहे हो, इस वाले उसमें ज्यादा प्रेजेंट होंगे। मेड, जो मेडुला में आते आते कौन से प्रेजेंट होते हैं हमारे, ये, और यहाँ पर हमारी ये ट्यूब मेडुला में ही मिलेगी, ये वाली ट्यूब, तो मेडुला में ये पोर्शन ज्यादा मिलेगा। अभी देखते हैं कि और क्या क्या इसको बोलते हैं। तो इसका वो जो लूप था, उस लूप को क्या बोलते हैं हम, उस लूप का एक नाम है, उस लूप का जो नाम है वो है loop of Henle.
Loop of Henle.
Loop of Henle, H E N L E, Y नहीं आएगा, H E N L E. तो ये जो लूप का नाम है, ये देखो, ये जो लूप बोलते हैं, ये यू टर्न दिख रहा है आपको, लूप हो गया ये, ठीक है, ये वाला दिखा आपको। तो ये जो होता है ये होता है लूप ऑफ हेनले, इसका छोटा होता है, अभी मैंने आपको बताया। और इसका जो नेफ्रॉन है, मतलब पूरा जो स्ट्रक्चर है, वो दो तिहाई पार्ट कॉर्टेक्स में होता है, एक तिहाई पार्ट मेडुला में होता है। ये देखो इतना बड़ा पोर्शन उसका कॉर्टेक्स में है, सिर्फ लूप ऑफ हेनले एक तिहाई पार्ट मेडुला में है।
इसके बाद जो जुक्स्टा मेडुलरी वाला है, इसका लूप ऑफ हेनले बहुत लंबा होता है, दो तिहाई पार्ट इसका मेडुला में है और एक थर्ड पार्ट इसका कॉर्टेक्स में है, ठीक है, ये आप देख रहे हो, ठीक है।
तो मैम ओनली जो ये जुक्स्टा मेडुलरी वाला है वो ही सिर्फ इनर मेडुला में जा रहा है, अदरवाइज दूसरा वाला तो जा ही नहीं रहा है।
हाँ नहीं, वो कॉर्टेक्स में ही प्रेजेंट है, इसलिए उसका नाम कॉर्टिकल नेफ्रॉन है।
हम्म, हम्म।
ये थोड़ा सा कॉर्टेक्स में रहता है, ज्यादा हमारा मेडुलर में रहता है, ठीक है। अब इसमें जो है ग्लोमेरुलस इनर कॉर्टेक्स में है तो जुक्स्टा मेडुलरी कहलाता है, ठीक है। और यहाँ पर जो कॉर्टिकल नेफ्रॉन का ग्लोमेरुलस आउटर कॉर्टेक्स में है। अब ग्लोमेरुलस आपको पता होना चाहिए, इसमें ये जो आप गोल पोर्शन देख रहे हो ना, दिख रहा है आपको ये वाला, ये हमारा जो नेफ्रॉन का जो स्ट्रक्चर होता है इसको हम ग्लोमेरुलस कहते हैं, ये वाला पोर्शन। मेन काम जो छलनी का ना यहीं पर होता है, ठीक है। आगे की स्लाइड में है कि नहीं, मैं यहीं पर बताती हूँ। ये देखो यहाँ पे लाल रंग का आपको दिख रहा है, ये लाल रंग का यहाँ पर गुच्छा सा पड़ा हुआ है, दिख रहा है दोनों में?
Yes ma'am.
तो ये जो लाल रंग का गुच्छा है ना, ये खून की नलियां हैं, यहाँ पर ये आपकी आर्टरीज आई हुई हैं, ठीक है, ये आर्टरीज आई हुई हैं। और यहाँ पर ये जो खून का गुच्छा होता है यहीं पे ही जो है खून को छालने का काम किया जाता है बेसिकली। तो ये जो है इस पोर्शन को हम कहते हैं ग्लोमेरुलस। यहाँ देखोगे ग्लोमेरुलस कहाँ पड़ा हुआ है, हमारे कॉर्टेक्स में, और ये हमारे बेसिकली एज सच हमारे जो ग्लोमेरुलस इनर कॉर्टेक्स में है तो जुक्स्टा मेडुलरी कहलाता है, मतलब वो हमारे बाहर की तरफ जो है ना, ये देखो एक आउटर कॉर्टेक्स हो गया, एक इनर कॉर्टेक्स हो गया। ये आउटर कॉर्टेक्स पार्ट है और ये इनर वाला है, ठीक है। कॉर्टेक्स को भी अब इन्होंने बाहरी लेयर और इनर लेयर में समझ लिया। तो जो कॉर्टिकल नेफ्रॉन का जो ग्लोमेरुलस है वो बाहरी क्षेत्र में है, और जो जुक्स्टा मेडुलरी का देख रहे हो आप ग्लोमेरुलस, वो अंदर वाले कॉर्टेक्स की तरफ है। ये डिफरेंस हो गया, ओके। अब हम देखेंगे कि जो उसकी पेरीट्यूबुलर जो कैपिलरी नेटवर्क में उपस्थित है, परिनालिका में उपस्थित होता है, और यहाँ पे जो है glomerulus near junction of cortex और मेडुला, वहां पर इसका पेरीट्यूबुलर कैपिलरी में आ, जो है अनुपस्थित है। क्या बता रही है, आ, आगे देखते हैं। वैसा रेक्टल कॉर्टिकल में अनुपस्थित होता है या बहुत खत्म कम होता है, और वैसा रेक्टिकल हमारा जुक्स्टा मेडुलरी में प्रेजेंट होता है। ये यू आकार की हेनली लूप में समानांतर है। तो आ, ये मैं बताती हूँ आप यहाँ देखोगे ना, ये जो लूप ऑफ हेनले है इस वाले में ना एक्चुअली, हाँ ये जो लूप ऑफ हेनले है ना, इसके पास भी ना हमारी क्या होता है कि एक जाल और होता है, बनता रहता है, जो हमारी आर्टरीज या वेन्स का होता है, कैपिलरीज बोलते हैं। तो वो जो कैपिलरीज का जो लूप होता है वो वैसा रेक्टा कहलाता है। तो वो वैसा रेक्टा इस पिक्चर में हालांकि दिखाई नहीं दिया, वो इस वाले में नहीं होता है, लेकिन जो लंबी वाली ट्यूब में प्रेजेंट होता है, ठीक है, वो इसमें नहीं होता, वो इस वाले में प्रेजेंट होता है। जैसे कि इस पिक्चर में लिखा है वासा रेक्टा उपस्थित है, जाल बनाती है, यू आकार में सब लंबी होती है, तो पानी की मात्रा खून में बढ़ जाती है, तो वहां रीअब्जॉर्प्शन का बेसिकली काम होता है, ठीक है। यहाँ पे जो फिल्ट्रेशन होता है, हाँ मैं एक्चुअली डायग्राम में वो देखने की कोशिश कर रही हूँ, शायद पीछे किसी में हो।
दिखा दीजिए डायग्राम में एक बार।
हम्म, मुझे वो ना वासा रेक्टा दिखाई ही नहीं दिया है इस पिक्चर में। आप इसी से ही सोचो, ये है ना, ये देखो, ये वैसा रेक्टा ये वाला है, ये जो लूप ऑफ हेनले है ना, इसके साथ देखो ये भी एक जाल सा बना लिया इन्होंने उसी के साथ साथ, तो वो किसमें प्रेजेंट होता है?
मैम ये लूप लूप ऑफ हेनले को लूप ऑफ नेफ्रॉन भी कहता है क्या?
नहीं, लूप ऑफ हेनले आपका देखो पीली ट्यूब है, लूप ऑफ हेनले आपको पीली ट्यूब है, ये जो ब्लू वाला है ये आपकी वेन है, आर्टरी या वेन की आप बात करेंगे तो लूप वासा रेक्टा आपकी जो है ना वेन्स या आ, हमारे जो ये आर्टरी से मिलके जो लूप बनता है वो हमारा वैसा रेक्टा होता है, खून का होता है ये। ये हमारा लूप ऑफ हेनले हमारे किडनी का है, ओके। तो वैसा रेक्टा हमारा मतलब एक तरह से हमारा जो वेन्स या हमारी कैपिलरीज का बेसिकली बनता है। तो कॉर्टिकल में क्या होता है कि रेट ऑफ फिल्ट्रेशन बहुत स्लो होता है, लेकिन जुक्स्टा मेडुलरी में रेट ऑफ फिल्ट्रेशन थोड़ा सा फास्ट होता है, ओके। और यहाँ पर होता है, एक बार दिखाती हूँ मैं आपको, ये वाला, यहाँ पे यहाँ पे हमारा जो है स्लो है और यहाँ पे हमारा फास्ट है। इस वाले में जो फिल्ट्रेशन होता है ये थोड़ा सा स्लो होता है और यहाँ पे थोड़ा सा फास्ट होता है। इसको अभी कंफ्यूज मत करना, मैं अभी आगे इसको क्लियर करती हूँ। दूसरा जो था वासा रेक्टा इसमें प्रेजेंट होता है, तो खून जब यहाँ से फिल्टर होता है ना, उसके बाद दोबारा से जब हमारा यहाँ पर फिल्ट्रेशन हो गया, जो गंदगी थी क्या करती है इसमें ना, एक्चुअली आपका इसको देखो, पहले स्ट्रक्चर समझो। हमारी किडनी के अंदर ब्लड आया, कहाँ से आया? रीनल आर्टरी से आया। रीनल आर्टरी होती हुई अगर आप देखोगे आ, इस पिक्चर में आपको दिख रही है red and blue renal artery नजर आई, ये है रीनल आर्टरी। रीनल आर्टरी लाल वाली है, आई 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 अपने अलग इसमें विभाजित होती चली गई, ब्रांचेस में चली गई, छोटी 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 ब्रांचेस में चली गई। ये देख रहे हो, छोटी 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 महीन ब्रांचेस में चली गई। यहाँ ये जो ब्रांचेस गई है ना, आप देख रहे हो बाहर की तरफ खूब सारी हो गई है यहाँ पे, और हमारे मेडुला में भी। तो थोड़ा सा आप देखे होगे ना मेडुला के इस वाले पोर्शन में। अब यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पर ये जो ब्रांचेस जाती हैं, इस वाले में देखो, तो यहाँ पर ये ब्रांचेस जो पहुंच गई हमारे एक एक नेफ्रॉन के पास में, इनको हम एफरेंट जो है आर्टरीज बोलते हैं। एक मिनट इसमें देखते हैं, यस ये देख रहे हो, ये हमारी ब्रांचेस चलती गई चलती गई चलती गई, किडनी के कॉर्टेक्स में पहुंच गई, और ये बनती हैं, इसकी हमारी एक ब्रांच पहुंच गई जिसको हम एफरेंट आर्टरियोल बोलते हैं। आर्टरी की भी और ब्रांच, छोटी ब्रांच यहाँ पे चली गई। जब ये यहाँ पे चली गई तो यहाँ पे जो कैप्सूल ये जो है, इसको हम बोमेन्स कैप्सूल या इसको हम ग्लोमेरुलस भी बोलते हैं। ये जो यहाँ पर हमारी ब्लड की वेसल्स आएंगी और ये जो कैप्सूल बनती हैं। अब यहाँ पे जो है ना काम होता है फिल्ट्रेशन का। यस, अब यहाँ पे देखो एफरेंट आर्टेरियोल में खून आया, यहाँ पर काफी हाई प्रेशर में ब्लड होता है और यहाँ पर क्या होता है, पूरा खून आता है। यहाँ पे हमारा ये ग्लोमेरुलस, हमारा ये तो ग्लोमेरुलस बना, ये हमारा कैप्सूल होता है जो कि नेफ्रॉन का पार्ट है, ठीक है, बोमेन्स कैप्सूल। एक तरह से यहाँ पे ये हमारी जैसे चाय की छलनी होती है ना, वहां पर काम होता है। यहाँ पे खून को छान लिया जाता है, डिफ्यूजन से ही यहाँ पे जो बेकार की चीज होती है वो यहाँ पर निकाल ली जाती है, यहाँ पे फिल्ट्रेशन होता है। समझ गए सभी लोग? और उसके बाद जब उन्होंने वेस्ट प्रोडक्ट यहाँ पे दे दिए तो वो खून जो है एफरेंट आर्टेरियोल से निकल जाता है। समझ गए? यहाँ पे छनते हुए यहाँ पे एक्सचेंज हो जाता है अपने आप ही, क्योंकि जो लेयर होती है इतनी महीन होती है, वहां पे उस प्रेशर की वजह से यहाँ पे वेस्ट प्रोडक्ट्स हमारे नेफ्रॉन में आ जाते हैं और खून फिर वापस हमारा चला जाता है। समझ रहे हैं? प्लीज बताइए मुझे।
Yes ma'am.
Okay, कोई कंफ्यूजन हो तो प्लीज पूछ लिया करिए। अब वो जो खून निकला, देखो ये आया हमारा इफरेंट आर्टेरियोल में, ठीक है, इफरेंट आर्टेरियोल में आ गया। और वो जो था ना हमारा बोमेन्स, ये जो कैप्सूल था, यहाँ पे क्या था, यहाँ पे हमारा जो फिल्ट्रेशन हुआ, वो जो गंदगी इकट्ठी हुई और पानी भी यहाँ पर एब्जॉर्प्शन पानी का भी होता है और गंदगी भी होती है, वो यहाँ पर इन्होंने इकट्ठा कर लिया, इकट्ठा कर लिया, इकट्ठा कर लिया। ये इन ट्यूबों के माध्यम से जो है ये जो है गंदगी इकट्ठी होती गई, यहाँ पर जो है वो यूरिन का फॉर्मेशन एक तरह से हो गया और उन्होंने बाहर इसको भेज दिया। यहाँ पे कलेक्टिंग ट्यूब्स होती हैं जो कि उस यूरिन को इकट्ठा करना शुरू कर देती हैं, वेस्ट मटेरियल को।
ठीक है, यहाँ पे वो वेस्ट मटेरियल बन के हमारा यूरिन बनना शुरू हो जाता है एक तरह से, और वो यूरिन करते करते वो आगे भेज देती है। लेकिन अब क्या होता है कि जहां पे लूप ऑफ हेनले बड़ा होता है ना, वहां पे एक और कैपिलरी जा रही है, यहाँ देख रहे होगे, उसके साथ साथ ही में यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे दोबारा से आपकी रीअब्जॉर्प्शन होती है। रीअब्जॉर्प्शन होती है कि कोई कुछ चीज भाई बच्ची कुछ चीज चली तो नहीं गई।
मैम एक क्वेश्चन एक बता दीजिए तो यहीं पे क्लियर हो जाएगा कि जो आपने बताया इफरेंट आर्टियोल में जो ये फिल्टरेट होके गया वो सब हमारी बॉडी के लिए यूज होगा फिर?
हाँ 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 बिल्कुल, यहाँ गंदगी इसने निकाल ली, गंदगी इसने निकाल ली, ठीक है।
और जो और सब जो है वो ओके।
हाँ।
ओके तो इसे क्या बोलते हैं और जिससे जिसके थ्रू वो उधर जा रहा है मतलब आउट जा रहा है मतलब यूरिन की तरह जा रहा है?
अपना प्रेशर ही होता है ये तो। अभी देखते हैं ना, अभी मैं बताती हूँ, इन ट्यूब का भी मैं नाम बताती हूँ आपको, हर चीज का नाम है।
ओके ओके।
तो ये जो ब्लड यहाँ पर उसने छान लिया, गल, गंदगी उस छलनी में आ गई, उस छलनी से उसने आगे भेज दी और आगे खून को भेज दिया। लेकिन यही इसकी फिर से हमारी ब्रांचेस बन जाती हैं। ये जो होता है ना वासा रेक्टा, ये इसके पास हमारे लूप ऑफ हेनले के पास होती है। यहाँ पे दोबारा से हमारे क्या होती है, रीएब्जॉर्प्शन होती है। तो हमारे जो फिर से वहां पर इलेक्ट्रोलाइट्स हैं, वाटर को ब्लड में वापस मिला दिया जाता है। कुछ ऐसे होते हैं यहाँ पर हमारे वापस पानी को सोख लिया जाता है, जो यूरिन होता है बहुत ही कंसंट्रेटेड फॉर्म में हो जाता है। नहीं तो हमारे शरीर से कोई ये ना होना कि आ, पानी बहुत ज्यादा आ, मात्रा में बाहर भी ना निकल जाए। तो ये रीअब्जॉर्प्शन का प्रोसेस भी होता है। अभी आप आगे देखना, उसमें हमारी कुछ और उसमें आएगी। अभी आप सिंपल इतना ही समझो कि ये रीअब्जॉर्प्शन जो दोबारा से कुछ चीजें जो हमारे काम की नहीं चली गई उनको दोबारा से जो है सोख लिया जाता है कि जो हो सकता है कि ब्लड में ऐसी चीज चली गई हो कि जो हमारे काम की ना हो, तो रीअब्जॉर्प्शन होती है। रीअब्जॉर्प्शन होती है, फिर यहाँ से जो है इन ट्यूब्स में हमारा जो यूरिन बनता है वो इसमें ट्यूब में कलेक्टिंग डक्ट में डाल दिया जाता है, ठीक है। अब इन ट्यूब का नाम अलग अलग है, आ, किसी पिक्चर में है अलग अलग देखती हूँ। हाँ देखो, एक ये घुमावदार ट्यूब होती है, ठीक है, ये लूप बनाती है, फिर ये घुमावदार ट्यूब होती है। ये जो बड़ी ट्यूब होती है ये हमारी कलेक्टिंग ट्यूब होती है। कलेक्टिंग ट्यूब जो होती है ये देखो, ये कई सारे नेफ्रॉन से क्या करती है, इकट्ठा करती है यूरिन। फिर कई सारे कलेक्टिंग डक्ट बना के हमारा एक पेपिला भी बना देती है। इसको आगे देखते हैं, ये देखो, ये जो हमारा होता है ये सबसे पास वाली ट्यूब जो हमारे बोमेन्स कैप्सूल के पास होती है या ग्लोमेरुलस के पास होती है, इसको हम कहते हैं प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड। कॉन्वोल्यूटेड क्योंकि थोड़ी सी घुमावदार है ट्यूब, ट्यूब्यूल, ठीक है। जो पास वाली है वो प्रॉक्सिमल और जो दूर वाली है वो हमारी हो गई डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब। ये दो हमारी ट्यूब ऐसे घुमावदार में है। फिर इनसे जो है एक हमारी ट्यूब नीचे जो देखो सीधी होती है, ये लूप बनाती है, इसको बोलते हैं हम लूप ऑफ हेनले। तो तीन ट्यूब होती हैं, जैसे कि अभी हमारी जिसको हम पीसीटी या डीसीटी के शॉर्ट फॉर्म में भी कह सकते हैं। पीसीटी प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब, फिर हमारा loop of Henle, loop of Henle ऊपर आता है, वो हमारा डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब बनाता है, और फिर वो हमारी इसमें हमारी कलेक्टिंग डक्ट में उस यूरिन को जो है छोड़ देता है। तो कलेक्टिंग डक्ट जो होती है वो बहुत सारी हमारी अलग अलग जो है हमारी डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब से जुड़ी है। देखोगे यहाँ पे ब्रांचेस दिख रही हैं, तो वो इन सबको यूरिन जो कलेक्ट करके आगे पास कर देती है। ठीक है, तो ये जो हमारा ग्लोमेरुलर कैप्सूल या बोमेन्स कैप्सूल है, ये हमारा एक तरह से सी शेप का, कप शेप का होता है। इसके अंदर हमारी बहुत सारी कैपिलरीज या हमारी जो आर्टरियोल्स पाई जाती हैं, जिनमें कि हमारा ये नेटवर्क होता है, और ये हमारा क्या करता है, यहाँ पर ब्लड ब्लड को फिल्ट्रेशन का काम बेसिकली हमारा ये होता है। सिंपल सा है। यहाँ पर ये जो पेरीट्यूबुलर कैपिलरीज जो है ना, ये उन्हीं की आर्टरीज की ब्रांचेस हैं जो हमारे यहाँ पर छाई हुई हैं। यहाँ पर रीअब्जॉर्प्शन का काम जो होता है हमारा दोबारा से जो होता है, ताकि कोई चीज ना चली जाए, फिर इनको वापस डिस्टिल में डाल के कलेक्टिंग में कर लिया जाता है। समझ आई?
आप सब कुछ ब्लड के फॉर्म में समझा रहे हैं तो फिर फिर यूरिन वाटरी फॉर्म में क्यों आता है?
नहीं, ब्लड ब्लड देखो, ब्लड तो ये चला गया ना, यहाँ पे ब्लड आया, गंदगी चली गई, तो गंदगी में ब्लड थोड़ी ना जो पीली ट्यूब में आपको दिख रहा है,
ओके मैम, ओके.
गंदगी उसमें उसमें वो नहीं है। यहाँ पर ब्लड जो है साफ हो गया है, यहाँ पर गंदगी निकाल ली गई है, सिर्फ उसके अंदर अब रह गया था कार्बन डाइऑक्साइड एज सच, ऑक्सीजन वगैरह वो तो हमारी यूटिलाइजेशन है। यहाँ पर ये जो थी ना हमारी रीनल आर्टरी से ब्लड आया था और ये वापस भेज दी गया। ठीक है, कलेक्ट हो गया। ब्लड अलग है, ब्लड की कैपिलरी अलग है, टोटल अलग है। देखो आपको लाल और नीली आपकी जो कैपिलरीज हैं, जो येलो वाली है उसके अंदर यूरिन बना है। यहाँ पे वोमेन्स कैप्सूल में जो आपका येलो वाले में आपका यूरिन बन रहा है, यूरिन अलग ट्यूबों में जा रहा है, मिक्स कुछ भी नहीं है, वहां पे ब्लड का नहीं है काम।
Yes ma'am, done, समझ गई समझ गई समझ
यहाँ पे आपकी गंदगी स्पेशली यूरिया जो अमोनिया से बना निकला था, जो हमारे लीवर ने बनाया था यूरिया, वो यहाँ पे ब्लड के माध्यम से आता है, क्योंकि लीवर हमारे यूरिया को बाहर नहीं भेजता है। आपने पढ़ा था कल डाइजेस्टिव सिस्टम में, लीवर हमारा डिटॉक्सिफिकेशन का काम करता है, तो वो जो गंदगी है, जो भी वो बाय प्रोडक्ट्स है, वो हमारी किडनी के पास आते हैं, वो उस गंदगी को हमारा यूरिन के फॉर्म में शरीर से बाहर निकाल देता है। ठीक है, तो ये हमारा ग्लोमेरुलस के बाद हम दोबारा से बात करते हैं। ये हमारी बहुत ही, यहाँ पर हमारी एक जो आर्ट्रियोल आती है, बहुत ही एफरेंट आर्ट्रियोल बोलते हैं, ये गुच्छा होता है, ब्रांच होती है रीनल आर्टरी की, वो हमारे ग्लोमेरुलस पे आती है। ग्लोमेरुलस यहाँ पे हमारी सेल्स की लाइनिंग होती है जहाँ पे फिल्ट्रेशन होती है, इसको हम बोमेन्स कैप्सूल भी बोलते हैं। या इन दोनों को कंबाइन करके ये हमारा क्या बनता है, रीनल कैप्सूल, जिसको हम मेल्फिजियल बॉडी भी बोलते हैं। यहाँ पर हमारा जो है फिल्ट्रेशन का काम होता है। देखिए Bowman's capsule double wall cup होता है, आपको दिख ही रहा होगा, ये कप शेप में है जिसकी दो लाइनिंग है, एक आउटर वॉल है, एक इनर वॉल है, और यहाँ पर हमारे बीच में छोटे छोटे छेद पाए जाते हैं जो कि हमारे मदद करते हैं फिल्ट्रेशन में। जब यहाँ पर ब्लड आया, यहाँ से अंदर फिल्ट्रेशन हो गया, तो ये वापस हाथ के हाथ आपका ब्लड इफरेंट आर्टेरियोल से बाहर की तरफ चला गया है। ओके, अब ये रीनल ट्यूब्यूल का हमारा जो स्ट्रक्चर है आप इसको डिटेल में देखेंगे। ये हमारा बोमेन्स कैप्सूल जो है ग्लोमेरुलस है, यहाँ पे ब्लड आया और यहीं से चला जाता है। जो उसके अंदर गंदगी बचती है वो इस तरह से जाती है। ये प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब है, फिर ये नीचे गई, ये हमारा लूप ऑफ हैंडले बन गया। लूप ऑफ हैंडले का भी एक अलग स्ट्रक्चर है, ये हमारा डिसेंडिंग जो है लिम्ब होता है, ये इसका लूप होता है, फिर ऊपर जाने वाली असेंडिंग लिम्ब होती है। ये हमारी फिर आती है डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब, फिर यूरिन होता हुआ हमारे यहाँ पर कलेक्टिंग डक्ट में होता है। तो यहाँ पर ये कौन-कौन से आयंस कई बारी अंदर आते हैं बाहर जाते हैं जो हमारे यूरिन को फॉर्म करते हैं, और हमारे शरीर के अंदर जो मिनरल्स और आयंस की जरूरत है वो रहने चाहिए, निकलने चाहिए, उन सबको हमारे शरीर के होम्योस्टेसिस को बैलेंस बेसिकली करते हैं। ये अब इसमें आ, हम इसके बारे में कल पढ़ते हैं, ठीक है, आज शायद ज्यादा हो गया, तो इसके स्ट्रक्चर के बारे में हम पढ़ेंगे कि और ये आगे कैसे काम करता है, ठीक है। तो आई थिंक सो कोई डाउट कोई क्वेश्चन तो नहीं, ये समझ आया सभी को?
मैम ये फिल्टरेशन ये हर एक सांस के साथ होता है क्या?
मैम मेरे पास एक बुक था वो मैं रेफर कर रही हूँ।
इसकी सीक्वेंस की
एक बार में एक बोलिए।
अम,
किडनी किडनी फिल्ट्रेशन की इस बार पेपर में।
हाँ जी,
इसकी सीक्वेंस आई थी मैम किडनी की।
हाँ, ओके।
इस बार पेपर में सीक्वेंस आई थी मैम।